Hello friends, मैं हूं अजीत शेख। आप देख रहे हैं the movies talk show channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं antim the final truth की आई हुई अभी के लिए कंफर्मेशन के हिसाब से रिलीज डेट पर, क्योंकि कई सारी वेबसाइट्स की तरफ से इस फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट को कंफर्म किया गया है, लेकिन मेकर्स की तरफ से अब भी चुप्पी ही साधी गई है कि ये फिल्म एक्चुअल में किस दिन ऑफिशियली रिलीज होने वाली है। लेकिन जो रिलीज डेट फिलहाल तो अभी रूमर्स के तौर पर निकल कर आई है, जिसे आप कंफर्मेशन भी समझ सकते हो। चलिए उन डिटेल्स पर नजर डालते हैं, साथ ही ये भी देखेंगे कि ये फिल्म अपने रिलीज के साथ दूसरी और किस फिल्म से क्लैश कर रही है। लेकिन उससे पहले अब बनती है एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो है चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो Diwali material film Antim the final truth फिलहाल तो फिल्म के डायरेक्टर महेश मांजरेकर के कहने पर दिवाली पर बिल्कुल भी रिलीज नहीं हो रही, जिसे लेकर उनकी तरफ से तो बात की गई थी कि ये फिल्म अगर महाराष्ट्र में थिएटर खुलते हैं तो दिवाली के दिन रिलीज की जाएगी। लेकिन फिलहाल तो वो बाजी अक्षय कुमार की सूर्यवंशी फिल्म ने मार रखी है, जिसकी पहले तो रिलीज डेट अगेन रूमर के तौर पर 3 नवंबर से लेकर 4 नवंबर तक की लगा रखी थी। लेकिन फिलहाल तो ये फिल्म दिवाली के एक दिन बाद यानी कि 5 नवंबर को रिलीज की जाएगी, जिस दिन इस फिल्म का क्लैश बाकी दूसरी किसी भी बॉलीवुड की बड़ी फिल्म से बिल्कुल भी नहीं होगा। यानी कि ये फिल्म सीधे टक्कर इटर्नल्स फिल्म से लेगी, जिसे मार्वल फैंस तो सूर्यवंशी के पहले ही थिएटर में देखना पसंद करेंगे। लेकिन वो फिलहाल दूसरा टॉपिक है। बात करें antim the final truth की, तो रूमर के तौर पर इस फिल्म की रिलीज डेट दिवाली की नहीं बल्कि 26 नवंबर की बताई जा रही है कि मेकर्स इस फिल्म की रिलीज को इसी दिन का तय करने वाले हैं। यानी देखा जाए तो इस दिन Satyameva Jayate 2 फिल्म भी रिलीज होने वाली है, जो क्लियरली अब इन दोनों फिल्मों का क्लैश ही बता रही है। और कहीं ना कहीं देखा जाए तो मास ऑडियंस के लिए यही डिसाइड करना होगा कि वो लोग पहले कौन सी फिल्म देखना चाहते हैं या फिर दोनों में से कौन सी एक फिल्म, जो कहीं ना कहीं इन दोनों ही फिल्मों के बॉक्स ऑफिस नंबर पर असर तो डालेगा ही। लेकिन अब रूमर इस बात की कंफर्मेशन तो दे ही रहा है कि ये डिसीजन ऑलरेडी ले लिया गया है कि 26 नवंबर के दिन इन दोनों ही फिल्मों का क्लैश होने वाला है, तो उसे बदला भी बिल्कुल नहीं जा सकता। यानी कि अब डिसीजन लोगों का वहीं पर आकर रुक जाता है जिसमें मेकर्स अपने प्रमोशन में कितना ज्यादा दम लगाते हैं और कौन सा प्रोमो यानी कि फिल्म का ट्रेलर दमदार होगा, उसी पर ऑडियंस डिसाइड करेगी कि वो लोग थिएटर में सबसे पहले कौन सी फिल्म देखना चाहेंगे या फिर उस हफ्ते थिएटर में सिर्फ एक ही फिल्म। क्योंकि जैसे कि मैंने कहा, दोनों ही फिल्में मास ऑडियंस को ही ध्यान में रखकर बनाई गई है, जिनसे ज्यादा उम्मीद बाकी दूसरी ऑडियंस को लगाकर नहीं रखनी चाहिए कि उन्हें इस फिल्म में कुछ स्पेशल देखने मिलेगा। यानी कि ये फिल्म उन ऑडियंस के लिए बस एक टाइम पास की फिल्म रहेगी जिसे लोग थिएटर में खास करके एंजॉय करने जाते हैं। और अब इस फिल्म की इस डेट या फिर कह लो दोनों फिल्मों के क्लैश को लेकर आपकी क्या राय है, उस बारे में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्योंकि वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk show चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.